नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewUTKARS IAS YouTube channel में। आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं दक्षिण भारत के इतिहास के बारे में। काफ़ी अच्छा वीडियो होने वाला है जिसमें हम दक्षिण भारत के इतिहास के अंतर्गत संगम काल के बारे में पढ़ेंगे, जिसमें हम चेर, चोल और पांड्य वंशों का हम जिक्र करेंगे और उसके बाद हम इसमें हम जिक्र करने वाले हैं संगम साहित्य के बारे में। संगम साहित्य से परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते रहे, उनके बारे में हम आपको बताएंगे। काफ़ी अच्छे अच्छे प्रश्नों का उसमें संकलन रहेगा। और तो आइए उसी के तहत हम शुरू करते हैं संगम काल। संगम काल के बारे में बता दूं कि आपको इससे परीक्षा में काफ़ी ज़्यादा प्रश्न पूछे जाने वाले हैं। तो बाकी मैं बता दूं कि दक्षिण भारत के इतिहास में हम क्या-क्या पढ़ेंगे तो उनको हम बता दें। दक्षिण भारत का इतिहास, दक्षिण भारत का इतिहास की जब हम बात करेंगे तो हम इसको हम सबसे पहले हम देखेंगे संगम काल के बारे में। संगम काल के अंतर्गत हम इसको हम वैसे तो इसमें तीन वंश आते हैं, जिसमें हम देखेंगे चेर आएगा, चोल आएगा और पांड्य आएंगे, पांड्य। लेकिन इसके अंतर्गत हम देखेंगे संगम साहित्य भी हमें देखना है जो काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और इस यही एक स्रोत है जिसके बारे में हम संगम काल के बारे में हम जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। संगम साहित्य से ही जानकारी मिलती। दरअसल संगम साहित्य में जब हम बात करेंगे तो ये दरअसल तमिल साहित्य है, तो इसके बारे में हमें जानकारी इकट्ठा करनी, मतलब इसके बारे में हम पढ़ेंगे और काफ़ी अच्छे अच्छे इसमें फैक्ट वगैरह भी इसमें आपको मिलने वाले हैं, जिनसे दक्षिण भारत की जब बात आती तो इन्हीं से ही सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछा जाता है संगम साहित्य के बारे में। अगर जो कोई किताब वगैरह पूछी जाएगी या कोई रचना वगैरह पूछी जाएगी तो यहीं से ही प्रश्न पूछे जाते रहें, तो इसके बारे में देखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे पल्लव के बारे में, राष्ट्रकूट और चालुक्य। चालुक्य में भी वातापी, बादामी और वेगी ये सब हम देखेंगे। उसके बाद में हम जब आएंगे तो हमें और भी देखना है, जब जैसे जैसे इतिहास को हम आगे बढ़ाएंगे उसमें हम देखेंगे दक्षिण भारत में जैसे हम देखेंगे द्वार समुद्र के होयसल और काकतीय और इन सब के बारे में हम देखें, देवगिरी के यादव, इन सब के बारे में हम आगे आने वाले समय हम देखेंगे। लेकिन जो ये इंपॉर्टेंट है ये हमें देखना है पल्लव, राष्ट्रकूट और चालुक्य के बारे में हमें देखना है। और ये तीन वंश चेर, चोल, पांड्य, जिसमें से चोल सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में काफ़ी अच्छे से पढ़ना है, तो इसमें हम देखेंगे। लेकिन आज के इस वीडियो में हम जब देखने वाले हैं हम बात करेंगे संगम काल के अंतर्गत संगम साहित्य के बारे में। काफ़ी अच्छी वीडियो होने वाली। बाकी की जो नेक्स्ट वीडियो आएगी वो हम बात करेंगे चेर वंश के बारे में। तो नेक्स्ट वीडियो जो आएगी वो होगी चेर वंश के बारे में। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं तमिल साहित्य तथा संगम साहित्य के बारे में बात करेंगे, जो कौन-कौन से महाकाव्य हैं, कौन-कौन सी रचनाएं हैं, उन सबका हम जिक्र इसमें करने वाले हैं। तो आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर, सॉरी, आइए देखते हैं, शुरुआत करते हैं दक्षिण भारत का इतिहास संगम काल। तो आखिर संगम काल की बात हो रही तो आखिर संगम किसका, संगम का होता है मिलन, मिलन या गोष्ठी होता है संगम काल। तो आखिर किसका मिलन है, किस कौन सी गोष्ठी है? तो तमिल कवियों और विद्वानों की गोष्ठी है जिसको बोला गया है संगम काल या संगम।
अब इसमें इसका अर्थ के रूप में संगम शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जो है वो नयनार संत करते हैं, जिनका नाम है तिरुबा, तिरबा, तिरबाबुक रसू ने किया था। तो ये इंपॉर्टेंट है। बाकी संगम काल की जब बात आएगी तो हमें तीन राजवंश देखने को मिलते हैं, चेर है, चोल है और पांड है। तो परीक्षा में प्रश्न पूछा जाता है निम्न में कौन संगम काल में शामिल नहीं है, तो आपसे परीक्षा में प्रश्न पूछ लिया जाएगा चेर, चोल, पांड्य, और इसमें दे दिया जाएगा ऑप्शन में पल्लव या राष्ट्रकूट दे दिया जाएगा, तो वही गलत हो जाएगा। तो चेर, चोल, पांड्य आप याद रखिएगा। इनमें हम जब देखेंगे तो चूंकि संगम मैंने बताया ना कि तमिल कवियों और विद्वानों की गोष्ठी है, तो आखिर ये जो गोष्ठी है इसकी तीन बार इसका आयोजन किया गया, अर्थात संगमों का आयोजन किया गया, जिसमें से प्रथम, द्वितीय और तृतीय इंपॉर्टेंट है, ये तीन है, तो इनको हम जानेंगे। तो जैसे हम पढ़ते हैं बौद्ध संगीतियाँ आयोजित होती हैं, उसी तरीके से ये भी हैं संगम है जिनका आयोजन किया गया। प्रथम संगम जो था इसकी अध्यक्षता किया था अगस्त ऋषि ने और स्थल जो है इनका मदुरा में ये हुआ था। द्वितीय संगम है इसकी अध्यक्षता अगस्त ऋषि और तोलकापियर दोनों लोगों ने किया था, लेकिन मुख्य रूप से तोलकापियर याद रखना। और इसका आयोजन जो किया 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 गया था वो कपाटपुरम में किया गया था, अर्थात अलवय में। और तृतीय संगम की बात करेंगे तो नक्कीरर ने किया था और इसका स्थल जो है वो उत्तरी मदुरा है। और इस जो ये संगम काल थे इनका जो संरक्षण की बात करेंगे तो पांड्य शासक जो थे इनको संरक्षण दिया करते थे, ये याद रखना। और मैं बता दूं कि कहते हैं कि दक्षिण भारत में आर्य सभ्यता का जो विस्तार हमें देखने को मिलता है वो अगस्त ऋषि तथा उनके शिष्य कौंडिन्य ने किया था। तो दक्षिण भारत में जब हम बात करेंगे कि अब सभ्यता का विस्तार अगस्त ऋषि और कौंडिन्य ने किया था, आर्य सभ्यता के विस्तार की बात की जा रही है, क्योंकि इसमें जब आप देखेंगे तो दक्षिण भारत में भी जब हम देखेंगे तो आर्य सभ्यता से मिलती जुलती परंपराएं आपको चीज़ें लगभग वही जब देखेंगे तो वर्ण व्यवस्था वगैरह ये सब चीज़ें जब दक्षिण भारत में देखने को मिलने लगती हैं तो ऐसा लगता है कि ये जो कह सकते हैं कि दक्षिण भारत में आर्य सभ्यता का आगमन था, यहाँ पर दक्षिण भारत में आर्य सभ्यता पनपी थी, मतलब पनपी का मतलब विस्तार हुआ था वहाँ पर। तो इनका जो श्रेय दिया जाता है वो अगस्त ऋषि को दिया जाता है, तो याद रखिएगा। और उनके शिष्य कौंडिन्य है। और जब हम देखेंगे तो एक प्रश्न इसमें और इम्पोर्टेंट आता है तोलकापियम को लेकर के। तो दरअसल तोलकापियम है, इसकी रचना तोलकापियर ने की थी। ये द्वितीय संगम का एकमात्र उपलब्ध ग्रंथ है। तो द्वितीय संगम का एकमात्र उपलब्ध ग्रंथ कौन सा है? तो तोलकापियम है। ये इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, याद रखिएगा द्वितीय संगम। वैसे इसमें बता दें कि जो भी संगम आयोजित हो रहे थे उन सब में कई सारे इसमें ग्रंथ थे, लेकिन सब आप याद नहीं रखना है, लेकिन इतना याद रखिए कि तोलकापियम जो है वो एकमात्र उपलब्ध ग्रंथ है द्वितीय संगम का। जब भारत के मानचित्र की ओर रुख करेंगे तो हमें देखने को मिलेगा, तो ये आप जब देखें तो ये वाला हिस्सा जो है वो चोल है, इस तरफ देखेंगे तो ये दिखेगा पांड्य, और यहाँ पर देखेंगे केरल के आसपास का क्षेत्र, यहाँ पर देखेंगे चेर। तो तो इनको आप याद रखिएगा, चेर, चोल, पांड। ऊपर की तरफ हम देखेंगे तो राष्ट्रकूट, चालुक्य, ये सब देखने को मिलेंगे। यहीं पर आएंगे आगे चल करके पल्लव, तो वो भी यहीं पर देखने को मिलेंगे। अब बात आती है कि आखिर अशोक के शिलालेख हैं, अशोक के शिलालेख संख्या दो एवं तीन में, तो कौन कौन से अशोक के शिलालेख हैं? शिलालेख संख्या दो और तेरह में, सॉरी तेरह है, दो और तेरह में चेर चोल पांड्य अंकित है, मतलब समवर्ती सीमावर्ती राज्यों का जिक्र किया गया है, तो चेर चोल पांड्य का उसमें जिक्र किया गया है। तो दक्षिण भारत का जब मैप देखेंगे तो ये आप मैप बना लीजिएगा, मैप में जब देखेंगे तो दक्षिण भारत के इन सभी क्षेत्रों को आप वहाँ पर डिनोट कर लीजिएगा, थोड़ा सा आपको समझने में आसानी हो जाएगी। ये वाला हिस्सा तो आप बिल्कुल मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको बना लीजिएगा, तो इससे पता चल जाएगा। कभी कोई पूछ लिया जाए कि कौन सा क्षेत्र मालाबार के तट पर स्थित था तो चेर हो जाएगा। आंध्र प्रदेश के आसपास, तमिलनाडु के आसपास का क्षेत्र चोल, और बिल्कुल सुदूर दक्षिण में जो था वो पांड्य, जिसकी राजधानी आगे चलकर मदुरा देखेंगे। तो ये थी इंपॉर्टेंट चीज़ें। अब आइए आगे चल करके देखते हैं, तो हम तमिल साहित्य की बात करते हैं। चूँकि मैंने बताया कि ये मिलन गोष्ठी थी तमिल कवियों की और विद्वानों की, जब ये विद्वान और तमिल कवि थे तो उनमें कई सारे संगम साहित्य की बात आएगी। संगम साहित्य में जब हम देखेंगे तो हमें देखने को मिलेगा। दरअसल हम इसको, यहाँ की जो रचनाएं हैं इनको हम दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। दरअसल मैं बता दूं कि जितनी भी चीज़ें इस, इस पेज पे लिखी हुई हैं ये मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसको आप जितना इंपॉर्टेंट लगा सकते हैं लगा लीजिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इससे परीक्षा में आपको यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं संगम काल से, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये याद रखिएगा। तो जैसे हम संगम साहित्य के दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं, एक है अकम या अहुम या आगम, दूसरा है पुरम। तो अकम अहुम आगम का मतलब प्रेम संबंधी रचनाएं और पुरम का मतलब युद्ध पराक्रम संबंधी रचनाएं। तो युद्ध पराक्रम संबंधी रचनाओं को बोला गया पुरम, और अकम अहुम आगम क्या है, ये प्रेम संबंधी रचनाएं। तो मुख्य रूप से दो पार्ट में डिवाइड है। हम बात करते हैं संगमकालीन जो महाकाव्य की जब बात होगी तो संगमकालीन महाकाव्य में पांच महाकाव्य आते हैं। तो संगमकालीन में पांच महाकाव्य आते हैं जिनमें कौन कौन से हैं ये इंपॉर्टेंट है। अब एक एक की शुरुआत करते हैं, थोड़ा कहानी भी सुनते चलेंगे। सबसे पहले आएगा सिलप्पदिकारम, जिसकी रचना जो किया है वो इलंगो आडिकल ने किया है। तो ये जैन धर्म से संबंधित हैं, तो याद रखिएगा। प्रेम संबंधी ग्रंथ याद रखिएगा। इसका जैसे सिला सिलप्पदिकारम का जो हम मतलब की बात करेंगे या क्या आखिर मतलब क्या है सिलप्पदिकारम का, तो इसका मतलब है नूपुर, मतलब पायल की कहानी, पायल पैरों में पहनने वाली पायल, तो पायल की कहानी है। अभी हम बताएंगे कहानी है क्या। और इसके तमिल साहित्य का रत्न या इलियड भी बोलते हैं। तमिल साहित्य का रत्न और इलियड किसको बोला जाता है, तो बोला जाता है सिलप्पदिकारम को। यह प्रथम तमिल महाकाव्य भी है। तो प्रथम तमिल महाकाव्य कौन सा है, तो सिलप्पदिकारम ही है। इसमें पात्र है कोवलन है, कनग्गी है और माधवी है। और इसमें इसी में जब सिलप्पदिकारम की बात की जाएगी तो इसमें उत्तर भारतीय महाजनपद हैं, मगध, अवंती और वत्स का इसमें उल्लेख है। तो मगध, अवंती, वत्स का उल्लेख किस संगमकालीन या तमिल ग्रंथ में मिलता है, तो सिलप्पदिकारम में मिलता है। तो चूंकि मैंने बताया कि पायल की कहानी या नूपुर की कहानी है, तो थोड़ा सा इस कहानी को हम आपको बता देते हैं थोड़ा सा।
दरअसल हम बात करेंगे जो कोवलन था वो धनाढ्य व्यवसायी का पुत्र था और उसकी पत्नी का नाम कनग्गी था। और ये प्रसन्नता से कह सकते हैं ये पुहार में रहते थे। पुहार का मतलब मैं बता दूं कि दरअसल जब भारत के मैप में छोटा सा यहाँ बना देता हूँ तो पुहार का मतलब कावेरी पत्तनम, कावेरी पत्तनम में रहते थे। लेकिन आगे चल करके कोवलन जो है वो माधवी के प्रेम जाल में फंस जाता है। माधवी जो है वो नगर वधु है, उसके जाल में फंस जाता है और अपनी पत्नी कनग्गी को त्याग देता है। लेकिन आगे चल करके जब हम देखेंगे तो माधवी ने क्या किया कि माधवी क्या करती, कोवलन को त्याग देती है और कोवलन को त्याग देती है तो कोवलन जो है वो दोबारा कनग्गी के पास आते हैं और काफ़ी गरीबी से जीवन यापन कर रहे होते हैं। उनके पास ही पायल थी और ये क्या करते हैं, कावेरी पत्तनम से चले आते हैं, कहाँ पर, मदुरा में, मदुरा में चले आते हैं। और मदुरा में जब चले आते हैं तो इन पर दुर्भाग्यवश जो कोवलन थे, कोवलन पर पायल चोरी का आरोप लगता है। जो रानी थी उनकी पायल चोरी करने का आरोप लगा और जब पायल चोरी करने का आरोप लगा और तो इस वजह से क्या हुआ, कोवलन को क्या कर दिया गया, जो पांड्य शासक है उसका नाम मैं बता देता हूँ क्या है, नेडुलजेनियन। नेडुलजेनियन ने क्या किया कि कोवलन को फांसी की सजा सुना दी, कोवलन की वहीं पर मृत्यु हो गई। तो आगे चल कर के कनग्गी ने क्या किया, कनग्गी ने वो जो पायल चोरी का आरोप लगा था, फिर वो राजा के पास जाती है और कहती है कि ये वो पायल नहीं है जो रानी के चोरी हुए हैं, ये क्योंकि आपके पायल में जब हम देखेंगे तो वो कहती है कि आपके पायल में क्या था कि मोती जड़े हुए थे और जो हमारे पास पायल है उसमें जब आप देखेंगे तो उसमें मणिक के हैं, अब अर्थात मणि वगैरह जड़े हुए हैं। तो इससे राजा को काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं अभिशाप होता है और राजा क्या करता है, अपने प्राण त्याग देता है और यहीं से कहानी जो है इसका समापन होता है। तो इस कहानी को बोला गया सिलप्पदिकारम या नूपुर की कहानी। और दूसरी बात बता दूं कि जहां से ये सिलप्पदिकारम ख़त्म होती है बस वहीं से मणिमेखलय शुरुआत होती है। तो मणिमेखलय की जो रचना है वो सीत शीतलय सतनार ने किया था, ये बौद्ध व्यापारी था। तो ये जो मणिमेखलय है ये बौद्ध धर्म से प्रभावित लगती है और बौद्ध धर्म को रिलेटेड एक कहानियाँ इसमें आपको देखने को मिलेगी। इसकी अभी मैं आपको थोड़ा सा मणिमेखलय भी बता देंगे, बाकी आप सिलप्पदिकारम के बारे में आप यूट्यूब पे या मान लीजिए आप कहीं भी इसके बारे में पढ़िएगा, किताब वगैरह मिल जाएंगी, उसमें पढ़िए, काफ़ी अच्छी कहानी है। और इसमें जब हम देखेंगे तो इस काव्य की शुरुआत वहीं से होती है जहाँ से सिलप्पदिकारम समाप्त होती है और इसे तमिल साहित्य का ओडिसी कहते हैं। तो इसमें दरअसल रचना क्या है मैं बता दूं कि आगे चल करके जब माधवी को, माधवी मैंने बताया ना कि नगर वधू थी, आगे चल करके छोड़ देती है कोवलन को, तो जब कोवलन को छोड़ देती है, आगे चल करके जब कोवलन की मृत्यु हो गई तो ये खबर माधवी को पता चलती है। और माधवी क्या होती है, माधवी को जब पता चलती है तो माधवी जो है वो बौद्ध भिक्षु बन जाती है, बौद्ध भिक्षुणी कह सकते हैं, बौद्ध भिक्षु बन जाती है। और इनकी एक पुत्री भी होती है जो कोवलन और माधवी की है, जिसका नाम है मणिमेखलय। जिसका नाम क्या है, मणिमेखलय। अर्थात दोनों की पुत्री का नाम है मणिमेखलय। कौन कौन, कोवलन और माधवी की पुत्री हुई, जिसका नाम है मणिमेखलय। दोनों की पुत्री का नाम है मणिमेखलय और एक राजकुमार है उदय कुमार, वो मणिमेखलय से विवाह करता है, लेकिन चूंकि उसकी इच्छा है मणिमेखलय की वो भी बौद्ध भिक्षुणी बन जाए, आगे चल करके वो भी बौद्ध भिक्षुणी बन जाती है। लेकिन जो ये कहानी है वो कहानी हमें देखने को मिलती है कि काफ़ी नीरस साहित्य है, अर्थात इसमें शिल्पदिकारम के हिसाब से अगर देखेंगे तुलनात्मक रूप से तो मणिमेखलय काफ़ी कमज़ोर रचना है दोनों की तुलना में, और ये कह सकते हैं बौद्ध धर्म से प्रभावित है, वो जैन धर्म से प्रभावित है, तो इसको आप याद रखिएगा। तो आगे जब हम देखेंगे तो हमें देखने को मिलेगा, और हम जब देखेंगे तो हमें देखने को मिलेगा कि आगे रचना आएगी जिसको हम बात करेंगे जीवक चिंतामणि। तो तीसरे नंबर पर रचना आएगी जीवक चिंतामणि की। तो जीवक चिंतामणि की रचना जो किया है वो तिरुतक्क देवर ने किया, ये भी जैन धर्म से संबंधित है। इस ग्रंथ का को विवाह की किताब भी कहा जाता है, तो इस ग्रंथ को विवाह की किताब कहा जाता है, इसको याद रखिएगा। इसमें काफ़ी ज़्यादा वैसी विवाह से रिलेटेड जानकारियाँ ये सब चीज़ें इसमें दी गई हैं। और बता दूं कि ये काफ़ी वैसे ज़्यादा आपको जानना नहीं है इसके बारे में, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि ये जो तिरुक्कुदेवर थे वो स्वयं जो था वो भिक्षु बनने से पूर्व चोल राजकुमार हुआ करता था, याद रखिएगा चोल राजकुमार था। जीवक चिंतामणि एक आदर्श नायक की जीवन गाथा है जो युद्ध और शांति दोनों कलाओं में निपुण है। इस ग्रंथ को विवाह की किताब भी बोलते हैं, तो इसको आप याद रखिएगा। बाकी बता दूं कि आगे की जो और दो रचनाएं हैं जिनमें से है वलयपति और कुंडल केसी। तो वलयपति और कुंडल केसी ये दोनों उपलब्ध नहीं है। ये दोनों क्या है, उपलब्ध नहीं है। उपलब्ध कौन कौन है? उपलब्ध शुरुआत के तीन हैं, बाद के दो दो हैं वो उपलब्ध नहीं, लेकिन आप याद रखिएगा हैं कौन कौन से। अन्य महत्वपूर्ण जब ग्रंथों की बात की जाएगी तो उनमें नाम आएगा, देखिए एक है तिरुक्कुरल का। तिरुक्कुरल के रचनाकार जो है तिरुवल्लूर हैं। इसे विषय जो है इसका त्रिवर्ग है, अर्थात धर्म अर्थ काम है। ये तमिल बाइबल भी इसको बोलते हैं, तमिल की बाइबल तथा पंचम वेद भी इसको कहा जाता है। फिर हम बात करेंगे तोलकाप्पियम की। इसकी रचना जो है वो तोलकाप्पियर ने किया है। ये व्याकरण ग्रंथ है। उसकी शैली कैसी है, सूत्र शैली है। अहनानूर की बात करेंगे। अहनानूर की रचना मा मामूल नार ने किया है। तो मामूल नार ने अहनानूर की रचना क्या है, इसमें नंद तथा मौर्य वंश का वर्णन मिलता है। तो अहनानूर में ये भी एक तमिल ग्रंथ है। बाकी जब हम आगे बात करेंगे तो हमें देखने को मिलेगा पत्तू फातू। तो पत्तू पातू जो है वो दस गीत इसको बोलते हैं। इस यह दस कविताओं का, अर्थात इसमें दस कविताओं का संग्रह है, जिनमें से एक फेमस है नेडुल नेडुन लवाडे, जिसकी रचना नकीर ने किया है, नकीरर बोलते हैं। दूसरा है इत्थु थोके, ये आठ कविताओं का संग्रह अर्थात आठ गीतों का संग्रह है। इसमें जब देखिए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें से जो है इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट उनको भी हम देख लेंगे। एक है परिपादल, इसमें मयूर नृत्य का वर्णन है। एक अहना नूर है, अभी मैंने पीछे बताया परिपादल में मयूर नृत्य का वर्णन है। ये सभी इत्थु ताकू के, इत्थु थोके के जो मैंने बताया ना अष्ट संग्रह, उन्हीं के संग्रह हैं सब।
एक है पुरनानूर, इसमें 150 कवियों की कविताओं का संग्रह है। तो किसमें? पुरनानूर में। इस कवि, इस कविता में चक्रवर्ती राजा का भी चर्चा मिलती है। तो चक्रवर्ती राजा की चर्चा किसमें मिलती है? तो पुरनानूरू में मिलती है। एक अन्य रचना है जिसको बोलते हैं पदरी तुत्पतु, इसमें दस कविताएं हैं, इसमें दस कविताएं हैं जिनमें से आठ चेर शासकों की प्रशस्ति संग्रहित है, अर्थात उनकी वीर गाथाएं उसमें लिखी हुई हैं। इसमें और बताया गया है कि इसमें चेर राज में प्रचलित कलश समाधानों का भी उल्लेख है। जो कलश वगैरह नहीं होते, कलश समाधान, तो कलश समाधान जो चलता है उस वो भी इसमें ऐसा कहा जाता है कि चेर राज में प्रचलन में था, तो उसकी भी जानकारी इसमें हमें देखने को मिलती है। और इसमें इसे तमिल व्याकरण तथा रीति रिवाजों का कोश कहा जाता है, तो ये भी याद रखेगा, इसमें तमिल व्याकरण तथा रीति रिवाजों का कोश कहा जाता है, तो ये इम्पोर्टेंट है। देखिए ये वाला मैंने ये जो पदरित तुप्पतु जो है ये मैं आपको टेस्ट में दे भी चुका हूँ, इसके ऊपर क्वेश्चन मैंने दिया है। बाकी जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो आएगा चेर वंश पे, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है कल का भी। चेर वंश की हम बात करेंगे, बहुत ही अच्छा वीडियो है चेर वंश, कल का वीडियो आने वाला है। तो बाकी का मैं बता दूं कि ये वीडियो जो मैंने बताया है आपको, इसको आप अच्छे से देखिए। जो लेकिन जो कल चेर वंश का वीडियो आएगा वो वाइट बोर्ड पर होगा, वाइट बोर्ड पर होगा। हम आपके सामने वाइट बोर्ड पर चेर वंश के बारे में बताएंगे, तो आप लोग उस वीडियो को देखिएगा। तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट था और काफ़ी अच्छी अच्छी जानकारी इसमें संग्रह किया गया था। ये सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें तीनों स्लाइड में जो भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इन सबको आप लोग याद रखिएगा। जो भी चीज़ें मैंने बता रखी हैं इसमें सब चीज़ें इंपॉर्टेंट को नोट कर लीजिए, आपकी आधी समस्या तो वैसे भी समाप्त हो जाएगी और इससे बाहर कुछ आने वाला है नहीं। बहुत डीप में समझ लीजिए मैंने बता दिया है। बाकी अब इसमें जैसे मैं बताऊँ तो इसमें बताने को जैसे मैंने भी आपको चर्चा किया है कि पत्थू पातू में दस गीतों का संग्रह है, तो दस गीतों में जैसे दस कविताओं का संग्रह है, बताने को तो मैं वही बता दूं लेकिन कोई मतलब नहीं निकलेगा। जैसे एक मधुरै कांची है और पट्टिन पला पलालय है, बहुत सारी इसमें रचनाएं हैं लेकिन ज़्यादा जाने की ज़रूरत है नहीं। मुल्लय पटपोट है और नेडुल लवाड़े है, तो बहुत सारी सी रचनाएं हैं लेकिन उसका कोई मतलब नहीं जानना आपका। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो अपने मित्रों के साथ इसको ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए पुनः एक बार आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे। कल फिर मिलेंगे चेर वंश के साथ में। धन्यवाद।